जय हिंद फ्रेंड्स, नमस्कार। सो फ्रेंड्स, हमारे भारतीय वायुसेना 4.5 generation Tejas M K one I fighter से fifth generation AMCA advance medium compact aircraft programme में कूदने पर विचार कर रहा है, जिसका मतलब यह होगा कि Tejas Mk2 program को कमोबेश खत्म कर दिया जाएगा यदि इंडियन एयरफोर्स को शॉट लेने के लिए मिलता है और रक्षा मंत्रालय पीछे की सीट लेने की फैसला करता है। 2035 से AMCA advance medium compact aircraft का आगमन शुरू हो जाएगा और कम से कम 3-4 देशों ने एयरक्राफ्ट विमान पर उड़ान भरी होगी या कम से कम सिक्स जनरेशन टेक्नोलॉजी की प्रदर्शन किया होगा जो 2035-40 में किसी समय सेवा में एंट्री कर सकते हैं। जैसे कि अभी B A E Tempest Dassault Aviation के future combat air system F C S A S A और U S A United State of America के next generation air domain N G A D जो पहले से ही काम कर रहे हैं। ये लोगों ने ऐसा लगता है कि ये सारे सिक्स जनरेशन प्लेटफॉर्म 2035 तक शामिल हो जाएंगे। और दुख की बात यह है कि हमारा भारत दुनिया भर में वक्त के पीछे रहा है और अभी भी अपने शस्त्रागार में फिफ्थ जनरेशन के फाइटर जेट का ऑपरेट नहीं करता है और टॉप 5 एयर फोर्सेस में एकमात्र देश है जिसे प्राप्त करने के लिए 2030 या उससे आगे तक इंतजार करना होगा। जी हाँ, भारत का फिफ्थ जनरेशन प्रोग्राम आपका एडवांस मीडियम कॉम्पैक्ट एयरक्राफ्ट आधिकारिक तौर पर अभी शुरू नहीं हुआ है। फर्स्ट प्रोटोटाइप 2022 तक आने वाला है और Bharat fifth generation bandwagon में शामिल होने वाली आखिरी देश होगा। जी हाँ, जिसका मतलब ये होगा कि इसके पास 2035 2035 से 2040 2040 तक केवल फिफ्थ जनरेशन के फाइटर जेट्स का काफ़ी बेड़ा होगा। जैसे सिक्स जनरेशन के फाइटर जेट्स विमानों को एक चुनौतीपूर्ण माहौल का सामना करना होगा जो टेक्नोलॉजी की तुलना में अधिक उन्नत टेक्नोलॉजी की मांग कर रहा है जो अब उपयोग में है। जी हाँ, जिसके लिए इसे electronics warfare, artificial intelligence, weapon हथियारों में उत्कृष्टता प्राप्त करने की आवश्यकता है। जी हाँ, जो कि एंटी एक्सेस एरिया से इनकार करने के प्रयासों को हरा सकता है, जैसा हम अभी भारत में नहीं देख रहे हैं। जी हाँ, हमारे कुछ कमी का सामना करते हुए मतलब ये होगा कि हमारे भारत उन देशों में भी अंतिम होगा जो सिक्स जनरेशन के फाइटर जेट्स प्रोग्राम में शामिल होंगे। जी हाँ, यदि यह कभी भी पहले फिफ्थ जनरेशन के प्लेटफॉर्म को सक्सेसफुली डेवलप कर सकता है। जी हाँ, ध्यान रखें 2040 में भी भारत करीब 90% 4.5 जनरेशन फाइटर ऑपरेट कर रहा होगा। हाँ, लेकिन 4.5 जनरेशन फाइटर कम से कम 2050 2050 से 2060 2060 तक दुनिया भर में गायब नहीं होंगे। जी हाँ।